असल में जो हमारा मेरा जो पोस्ट था या जो मीडिया में आई है बात, उसका मकसद ये नहीं था कि हम इनको अल्लाह ताला बचाए, बेइज़्ज़त कर रहे हैं या किसी इस पर्पज़ के लिए बुला रहे हैं कि ये डिबेट करें, नहीं। उसमें मेरा ये मकसद था कि इलेक्शन लड़ने से पहले हम सभी पॉलिटिकल पार्टीज़ Rajpora constituency के ज़ी शऊर और गयूर आवाम के सामने अपनी बात रखे, अपना गवर्नेंस मॉडल रखे, अपना मैनिफेस्टो रखे। तो उसी में मैंने गुजारिश की थी नेशनल कॉन्फ्रेंस के कैंडिडेट को और पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के कैंडिडेट को कि हम कोई जगह फिक्स करेंगे, वहाँ आम आदमी पार्टी का एक वॉलंटियर मतलब मैं रहूँगा, वहाँ एनसी का कैंडिडेट रहेगा, वहाँ पीडीपी का कैंडिडेट रहेगा और अगर और भी कोई पॉलिटिकल पार्टी का कैंडिडेट आना चाहता है, एक ओपन डिस्कशन रखेंगे, वहाँ पे मीडिया को बुलाएंगे और Rajpora constituency के हर एक गांव से पाँच पाँच लोगों को बुलाएंगे। उसमें जो खर्चा होगा वो हमारे वॉलंटियर्स करेंगे, वो Rajpora की आवाम करेगी, सिर्फ इस मकसद से कि ये अपना मॉडल देंगे। अगर नेशनल कॉन्फ्रेंस दावा कर रहा है पिछले सत्तर साल से कि हम चेंज लाएंगे, इनकलाब लाएंगे, तो आज भी क्यों Rajpora constituency के हर एक गांव में गंदा पानी लोग पीते हैं? आज भी क्यों हमारा नौजवान बेरोज़गारी से पिस रहा है? आज भी अगर पीडीपी कहता है कि हम इनकलाब लाएंगे, जब उन, हम हम उनके कैंपेन सॉन्ग सुनते हैं, उन कैंपेन सॉन्ग से ये लगता है कि उन्होंने आज से सत्तर साल पहले इनकलाब लाया है, लेकिन वो सब के सब सॉन्ग जो है वो खोखले हैं, वो झूठे दावे हैं। लिहाजा मैं आपके माध्यम से एनसी के कैंडिडेट को और पीडीपी के कैंडिडेट को ओपन इनविटेशन करता हूं और हाथ जोड़ के गुजारिश करता हूं कि आप किसी जगह आइए, हम मीडिया को बुलाएंगे, हम Rajpora constituency की आवाम को बुलाएंगे, हम देखेंगे इन्होंने Rajpora constituency में बेटियों के लिए, माओं के लिए और बहनों के लिए सिक्योरिटी सेफ्ट सेफ्टी एंड सिक्योरिटी के लिए क्या पॉलिसी बनाई है। हम देखेंगे इन्होंने Rajpora constituency के लिए जो Rajpora constituency के जो नौजवान हैं उनके लिए कौन सी पॉलिसी बनाई है। हम देखेंगे इन्होंने बुजुर्गों बुजुर्ग माओं के लिए क्या पॉलिसी रखी है। हम देखेंगे ये बोलते हैं हम फ्री बिजली देंगे जो आम आदमी पार्टी ने पंजाब और दिल्ली में दी है, इनके पास क्या पॉलिसी है जिन्होंने यहाँ के पावर प्रोजेक्ट्स बेचे। बीजेपी नासूर है इस Jammu Kashmir के लिए नहीं बल्कि पूरे देश के लिए, और हमें इस बात को बोलने में डर नहीं होना चाहिए। बीजेपी नासूर है, बीजेपी नासूर है, बीजेपी नासूर है। इनके हाथ कश्मीरियों के खून से रंगे हुए हैं, इनके दामन नापाक है, तो इनकी मैं इसीलिए जिक्र नहीं करता हूँ। और बीजेपी कहीं पे कंपटीशन में नहीं है, बीजेपी ने आज तक इलेक्शन नहीं लड़ा है यहाँ पे। जिन्होंने यहाँ सत्तर साल लोगों को गुमराह किया, कभी ऑटोनॉमी के नाम पे, कभी सेल्फ रूल के नाम पे, आज हम उनको दावत देते हैं।
कि वो हमारे सामने आए, डिबेट करे, डिस्कशन करे, मीडिया के सामने, अवाम के सामने, जैसे बाहर की कंट्रीज में होता है। वहाँ लोगों को, वहाँ एक कैंडिडेट को पता है कौन मैंडेट देता है, वहाँ की आवाम। वहाँ की आवाम उनको पहले बुलाती है, फिर बोलते हैं कि जो मैनिफेस्टो तो वो पीपल्स मैनिफेस्टो होता है। वहाँ की आवाम तय करती है कि मैनिफेस्टो क्या होना चाहिए। हाँ, अरविंद केजरीवाल जी को जेल में रखा है, उसकी गलती है, उसने दिल्ली और पंजाब में गरीब बच्चों के लिए शिक्षा मुफ्त की और क्वालिटी एजुकेशन मुफ्त की। हाँ, उन्होंने वहाँ पे गरीबों के लिए मुफ्त इलाज रखा, मुफ्त दवाई रखी और मुफ्त टेस्ट रखे।